तो भाई देखो यहाँ पे एक गाड़ी खड़ी है, एवेंजर गाड़ी है, हमारी ही गाड़ी है तो हमारे भाई ने ख़रीदा था। शौक़ बड़ी चीज़ होती कहते हैं ना, लेकिन शौक़ में कभी कभी क्या होता है, बहुत हमें नुकसान झेलना पड़ता है। तो अभी आप ये गाड़ी जो देख रहे हो, बिल्कुल इसको धो माच के मैंने चकाचक नया कर दिया फिर से, क्योंकि बहुत सारा धूल वगैरह पड़ गया था। गाँव में आदमी सुरक्षित नहीं रहते, धूल से तो सामान क्या रहेंगे। तो यहाँ पे गाड़ी जो है, अभी ये खड़ी करने के कारण ये है, सबसे पहले तो इसकी जो है ना, चाबी खो गई थी तो चाबी मैंने डेढ़ सौ रुपये में बनवा लिया है। अब उसके बाद मैंने धक्का मारा, धक्का मारने के बाद गाड़ी चालू हो गई। चालू होने के बाद इशू ये आया कि इसकी बैटरी ख़राब हो गई, क्योंकि खड़े खड़े बैटरी ख़राब हो गई और वारंटी भी वन ईयर से ज़्यादा चलता नहीं है ज़्यादा बैटरी। तो अभी इसकी प्रॉब्लम ये है कि अभी इस गाड़ी को चलाना अगर रेगुलर हो तो इसकी रिपेयरिंग करवाए या बनवाए, बराबर। लेकिन अगर इसे महीने भर ही चलाना है तो फिर इसके लिए क्या करेंगे? तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आप गाड़ी ले रहे हो तो पहले आप देख लो गाड़ी आप चलाएँगे या नहीं चलाएँगे, कब तक चलाएँगे। दरअसल ये गाड़ी का प्रॉब्लम ये है कि इसके अंदर किक नहीं है। अगर किक होती तो ये गाड़ी किक स्टार्ट किक मार के भी स्टार्ट कर दिया जा सकता और उससे भी चल सकती थी, बट इसके अंदर किक नहीं है तो किक भी नहीं है प्लस बैटरी भी नहीं है, तो अब ये गाड़ी चालू होती है तो धक्का मार के चालू होती है, या तो फिर इसके अंदर नई बैटरी डाले। तो <clears throat> बैटरी डाले मतलब बैटरी डाल सकते हैं, लेकिन अब इसे चलाना है नहीं ज़्यादा दिन, क्योंकि फिर से हम वापस जाने वाले हैं शहर में, तो इसे यहीं खड़ी करके हमें रखना है, तो अब बैटरी डालना नहीं है। तो मेरा कहने का मतलब क्या है कि गाड़ी ऐसी लो कि आप चाहे जब या चाहे जितने साल में या चाहे जब उसे चालू कर सको। अभी ये डेढ़ लाख की गाड़ी है, लेकिन किसी काम का नहीं है, क्योंकि अगर इसे चलाना हो तो फिर मैं दो हज़ार की वापस बैटरी डालूँ तो जाके चलाऊँ, फिर ये वापस खड़ी हो जाएगी, फिर बैटरी ख़राब होगी। तो मतलब अगर कोई भी गाड़ी लो ना तो कम से कम किक वाली गाड़ी लो, या फिर अगर आपको लगता है कि गाड़ी आपके पास हमेशा रहने वाली है तो चाहे आप किक वाली लो चाहे की वाली लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बट इसकी प्रॉब्लम यह है कि इस गाड़ी में हम किक नहीं मार सकते, इसलिए गाड़ी चल नहीं सकती। तो गाइस वीडियो कैसी लगी फटाफट चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब कर लेना, और एक लाइक तो बनता है कि गाड़ी जब भी लेना आप किक वाली लेना। अगर आपको लगता है किक की ज़रूरत नहीं है, हमेशा हमारे साथ रहेगी, तो आप बिना किक का भी ले सकते हो।